Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं dr priyankaYadav और आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल के बारे में, यानी कि बच्चा movement करना कब शुरू करता है, एक दिन में बच्चे की movement कितनी होनी चाहिए, यदि बच्चा कम movement करता हो तो क्या होगा। जी हाँ, यदि आपका बच्चा कम movement करता है, कभी-कभी उनको ऐसा लगता है कि ऐसे बच्चा सोया होगा या ऐसे ही बच्चा अच्छे से movement नहीं कर रहा है तो एक दो दिन वेट करते हैं, तो ऐसा नहीं है। यदि बच्चे की movement कम हो जाती है तो एक सीरियस बात है। बच्चे की movement अच्छे से होती रहनी चाहिए। वो वहाँ पर ये दर्शाता है कि आपके अंदर एमनियोटिक फ्लूइड ठीक है, एमनियोटिक फ्लूइड की कमी होती है या आपकी डाइट अच्छी नहीं होती है, बच्चा अंदर डिस्ट्रेस में होता है तो उसकी movement कम हो जाती है। कभी-कभी आपने ये भी देखा होगा कि आसपास के लोगों से सुना होगा कि अंदर बच्चा सूख जाता है, वहाँ तक भी दिक्कत आ जाती है। तो बच्चे की movement कितनी होनी चाहिए और यदि बच्चा movement कम कर रहा है तो क्या करें। जी हाँ, आप ऐसे कुछ काम कर सकते हैं जिससे बच्चे की movement चालू हो जाएगी। यदि बच्चे की movement कम है, आपको काम करें, बच्चे की movement ठीक हो जाती है तो फिर वहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। तो video आखिरी तक देखते रहिएगा। Video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक Subscribe नहीं किया garbh guru channel को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। Subscribe कीजिए, पास वाला बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि हर एक video के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं, बच्चे की movement कितनी होनी चाहिए और कैसे काउंट करें। जी हाँ, काउंट करनी पड़ेगी आपको, स्पेशली आठवें महीने के बाद, तो वो सब आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर बच्चे की movement स्टार्ट कब होगी। जैसे pregnancy होगी तुरंत तो बच्चा movement नहीं करेगा। हाँ, यदि आप सोनोग्राफी में देखेंगे तो ऐसा नहीं है कि बच्चा वहाँ पर हिलता नहीं है। पहले जब आपकी वहाँ पर हार्ट बीट आ जाती है उसके बाद तुरंत ही बच्चे की movement, जैसे हाथ पैर आते बच्चा बर्ड्स होता है तो वहाँ पे तुरंत ही वो movement स्टार्ट कर देता है। आप सोनोग्राफी में करेंगे वहाँ पे दिखेंगे बच्चा movement करता होगा, लेकिन यहाँ पर आपको कब पता चलेगा? जनरली पांचवें महीने में आपको पता चलता है। क्यों? क्योंकि तब बच्चा वहाँ पे इतना थोड़ा उसका हाथ पैर मजबूत हो जाता है, आपका जो यूट्रस है वो एक्सपांड हो चुका है, तब आपको उसकी movement फील होती है। तो पांचवें महीने में आपका बच्चा स्टार्ट करेगा। पांचवें महीने में कभी-कभी एंजाइटी आ जाती है कि मेरा तो पांचवा खत्म होने को है, अभी तक इतने अच्छे से नहीं हिल रहा बच्चा, मुझे कभी-कभी अंदर कुछ बटरफ्लाई जैसा या फिर गैस हो गया हो ऐसी फीलिंग आती है, लेकिन वो बच्चा movement कर रहा है वो मुझे नहीं पता चल रहा है। तो कभी-कभी पांचवें महीने के स्टार्टिंग में, पांचवें महीने के एंड में या फिर छठे महीने में आपको पता चलेगा कि बच्चा घूम रहा है। यहाँ पर वो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड है। अभी मैंने बताया यदि आपकी बेली फैट बहुत ही ज़्यादा है, आपकी सेकंड pregnancy है, तो ये सब बहुत ही ज़्यादा फैक्टर होते हैं कि पाँचवें महीने में, छठे महीने में कब आपको पहली बार फील होगा वो। और स्टार्टिंग में जो मूवमेंट होगी वो ऐसी नहीं होगी कि आपको ऐसी बहुत ही ज़्यादा उसको मुक्का मार लिया पता चलेगा या ऐसे नहीं, धीरे धीरे आपको पता चलेगा। जैसे मैंने आगे बताया कुछ अंदर हिल रहा है पेट में, ऐसे आपको पता चलेगा। फिर जैसे जैसे बच्चे का ग्रोथ होगा, उसके हाथ और पैर मजबूत होंगे, उसकी किक होगी वो वहाँ पर इतनी ज़्यादा पावरफुल होगी कि वो आपको अच्छे से महसूस होगी कि नहीं इसने किक मारी, उन्होंने हाथ मारा। तो ये सब आपको सातवें आठवें महीने में पता चलेगा। लेकिन यहाँ पर बच्चा पूरे दिन घूमेगा, थोड़ी थोड़ी देर में घूमेगा और रात में भी बच्चा घूम सकता है। कब आपको ऐसा कॉन्शियस होने की ज़रूरत है कि इसकी मूवमेंट मुझे चेक करनी पड़ेगी। पहले तो क्या होगा, आठवें महीने के पहले तो बच्चा पूरे को पूरा घूम जाएगा, वो आपको पता चलेगा। जैसे ऊपर था पूरा घूम के उसका सिर नीचे चला गया, इसका सिर यहाँ साइड में वो आपको पता चलेगा, वो सब आप पता कर सकते हैं क्योंकि तब बच्चा छोटा रहता है। आठवें महीने के बाद बच्चे का हाइट होता है वो बढ़ जाता है, तो वो फ्री मूवमेंट नहीं कर पाता। फिर बाद में सिर्फ और सिर्फ आपको हाथ और पैर हिल रहा है उतना पता चलेगा। लेकिन ध्यान क्या रखना है कि आठवें महीने के बाद एटलीस्ट बच्चा एक दिन में, यानी कि सुबह के आठ बजे से लेकर रात के आठ बजे तक या नौ से नौ, बारह घंटे का आपको चेक करना है। बारह घंटे के अंदर बच्चा एटलीस्ट दस बार घूमता हुआ आपको पता चले, यानी कि उसकी मूवमेंट एटलीस्ट दस बार आपको पता चलनी चाहिए। मेरे खुद के केस में ये हुआ था कि सातवें महीने में ही मेरी बच्ची ने वहाँ पे मूवमेंट करना कम कर दिया। मैंने एक दो दिन देखा कि कम हो रही है, फिर सोचा कि चलो ऐसे ही ऊपर नीचे, पहली pregnancy होती है, हर कोई लेडी वहाँ पे घबरा जाती है। चेक किया तो एमनियोटिक फ्लूइड कम था मेरा, और इतना ज़्यादा कम था एमनियोटिक फ्लूइड के वहाँ पर मुझे ड्रिप्स तक चढ़ानी पड़ी। जी हाँ, कभी यदि किसी को ऐसा तो प्रोटीन की ड्रिप चढ़ानी पड़ती है, फिर वहाँ पे प्रोटीन इंटेक बहुत ज़्यादा बढ़ाना पड़ा, प्रोटीन की कैप्सूल ऐड की गई, और फिर वहाँ पे हाँ यदि आपके साथ ऐसा तो लेफ्ट लेटरल साइड की पोजीशन में बेड रेस्ट करना है। इतना करेंगे तो एमनियोटिक फ्लूइड बढ़ेगा, फ्लूइड बढ़ेगा तब जाके बच्चे की मूवमेंट होगी। पूरे दिन में दस बार भी हार्डली मूवमेंट करती थी मेरी बच्ची, पूरे दिन में वहीं पे ध्यान कि कब वहाँ पे हिलती बच्ची, कब हिलती है। लेकिन यहाँ पर आपको पता करना पड़ेगा, यदि ऐसी लाइट में नहीं लेना है कि यहाँ पर ऐसे सो रहा होगा या अभी मुझे ध्यान नहीं है, ऐसा नहीं। पूरे दिन में दस बार आपको घूमना, वो कैसे पता करेंगे आप? जैसे बच्चा घूमता कहीं पे टिक मार्क कर लो मोबाइल में या पेज में कहीं पे, दस से बारह बार घूमना चाहिए, उससे कम घूमता हो तो मैंने बताया सोनोग्राफी करो, डाइट में आप प्रोटीन ऐड करो। और ऐसा है कि पूरा दिन घूमा है कोई दिक्कत, ऐसा ज़्यादा भी कॉन्शियस होने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा कुछ मीठा खा लो या कुछ भी घर पे पड़ा वो खा लो, जैसे ही शुगर जाएगी बच्चे की मूवमेंट बढ़ जाएगी। तो यदि शुगर के बाद भी, खाना खाने के बाद भी, थोड़ा सा टहलने के बाद भी, कभी-कभी अपनी जो बम्प रहता है उसके ऊपर इस तरह से थोड़ा सा थपथपाएंगे तो भी बच्चा मूवमेंट करेगा, आपको रिस्पॉन्ड करेगा।
तो यदि इसके बावजूद भी फिर बच्चे की मूवमेंट ना हो रही हो तो मैंने बताया वैसे सोनोग्राफी करके पता करना है। तो जैसे मैंने यहाँ बताया, जनरली पाँचवें छठे महीने से स्टार्ट होके अच्छे से मूवमेंट बहुत ही ज़्यादा गिन नहीं पाएंगे उतनी मूवमेंट आपके आठवें महीने तक रहेगी। बाद में दस से पंद्रह बार वो घूमना चाहिए और यहाँ पर कम घूमता है तो प्रोटीन इंटेक, शुगर थोड़ा सा बढ़ा दो और फिर वहाँ पे सोनोग्राफी से एमनियोटिक फ्लूइड चेक करते रहिए। डाइट अपना अच्छा रखो, जैसे प्रोटीन रिच डाइट लीजिए, एक सीजनल फ्रूट एक दिन में खाना है, एक दिन में एक बार नारियल पानी पीना है। पहला तीन महीना है तो आप ग्लूकोन डी वाटर पी सकते हैं, नींबू पानी पी सकते हैं। हाइड्रेशन मेंटेन करना है, बारह से चौदह गिलास पानी पीना है और थोड़ी सी वॉकिंग एक्सरसाइज करनी है। तो बच्चे अच्छे से वहाँ पर उसकी हाइट वेट बढ़ेगा, pregnancy हेल्थी रहेगी, एमनियोटिक फ्लूइड अच्छा रहेगा। इसमें से भी कुछ कंफ्यूजन है, कुछ क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और ये हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं। तो चले फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.